हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए यूपी बोर्ड का मॉडल प्रश्न पत्र लेकर के आए हैं। सब्जेक्ट है हमारा हिंदी और ये 2022-23 के लिए है। तो इस मॉडल प्रश्न पत्र से हमें ये पता चलेगा कि हमारा एग्ज़ाम जो आने वाला है, मतलब बोर्ड का जो पेपर आने वाला है वो किस तरीके से होगा, कैसा होगा और क्या-क्या उसमें होंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो आप टाइम को ध्यान दीजिए। इसमें टाइम जो है वो हमारा तीन घंटे पंद्रह मिनट का रहेगा टोटल, और आपका जो टोटल मार्क्स इसका रहेगा वो सेवनटीन मार्क्स का रहता है। प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके पास जैसे ही एग्ज़ाम आता है, माने पेपर आता है, तो आप क्या करेंगे, उसको अच्छे से रीड आउट करेंगे। देन रीड आउट करने के बाद में आप ये देखें कि आपको उस पेपर में सबसे अच्छे तरीके से कौन सा क्वेश्चन आ रहा है, आप उसी क्वेश्चन से करिए। ये ज़रूरी नहीं है कि अगर मान लीजिए फर्स्ट में आपको बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए, आपको वो क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा या आप कुछ भूल रहे हैं, तो आप उसे छोड़ दीजिए। फिर देखिए दूसरा आ रहा, पहले क्वेश्चन का पहला, पहले क्वेश्चन का पहला नहीं आ रहा, दूसरा आ रहा तो दूसरा टिक कर दीजिए, तीसरा आ रहा तीसरा कर दीजिए। आप सोचने के लिए मत परेशान। जब आप दो चार प्रश्न पहले जो आ रहे हैं आप उनका आंसर देना शुरू करेंगे ना, तो आपके अंदर एक पॉजिटिविटी एनर्जी जनरेट होगी और जिससे आप सारा क्वेश्चन हल करते चले जाएंगे। ठीक है, दूसरी बात में क्या है, प्रश्न पत्र दो खंड आ तथा बा में विभाजित है। मतलब आपके क्वेश्चन पेपर में दो खंड आएंगे, यानी दो सेक्शन आएंगे, एक पार्ट ए होगा एक पार्ट बी होगा, यानी हिंदी में उसे आ और बा बोलेंगे। प्रश्न पत्र के खंड आ में बहुविकल्पी प्रश्न, यानी पहले सेक्शन में जो आपका होगा, फर्स्ट क्वेश्चन में होगा, फर्स्ट पार्ट में होगा, उसमें आपके मल्टीपल क्वेश्चन होंगे। लाइक आपका बहुविकल्पी प्रश्न होगा जिसमें सही विकल्प का चयन करके ओ एम आर सीट, एक आपको ओ एम आर सीट दी जाएगी, इस तरीके से होगी। <clears throat> उसको आप यहाँ पे आपका नेम रहेगा और roll number, sorry roll number रहेगा, नेम नहीं होगा, और आपका पूरा स्कूल नेम, ये सारा कुछ आपको फिल करना होगा। देन आपको इसमें ऐसे ऐसे करके रहेंगे और आपका इसमें प्रत्येक खाने में चार क्वेश्चन के आपको डॉट दिए जाएंगे, तो उन्हीं डॉट को फिल करना है। क्वेश्चन नंबर एक, दो, तीन, चार, अब चारों के ऐसे ऐसे डॉट रख देते हैं, है ना, इस तरीके से रहेंगे। तो आपको उसमें क्या करना है, एक जैसे जो भी सही है, मान लिया क्वेश्चन नंबर एक का ए सही है, तो आप ए वाले को ऐसे करके ब्लैक पेन से फिल कर दीजिएगा, है ना, इस तरीके से आपका रहेगा। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर, हाँ, फिर है आपका फोर में फोर में क्या है? खंड आ में बहुविकल्पी प्रश्न हेतु प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक है। मतलब आपको जो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, जो आपका बहुविकल्पी प्रश्न होगा, उसके लिए एक नंबर आपको मिलेगा। प्रश्न पत्र के खंड आ के प्रश्न को हल करने हेतु एक घंटा तथा बा के प्रश्न हल करने हेतु दो घंटे का समय। पहले जो आपके ट्वेंटी क्वेश्चन बहुविकल्पी आने वाले हैं, उसके लिए आपको क्या करना होगा? आ, एक घंटा दिया जाएगा। उसके बाद सेक्शन टू के लिए दो घंटे हैं। अगर आपको आ रहे होंगे ईज़िली तो आप एक घंटे से कम भी टाइम लगाएँगे, है ना? तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए, अब हम देखते हैं प्रश्न पत्र। एक है ना तो बीस टोटल इसका मार्क्स क्या होगा? ट्वेंटी होगा। तो देखिए, पहला है बहुविकल्पी प्रश्न खंड आ। बाबू गुलाब राय किस लेखक, किस युग के लेखक हैं? तो आपको इसमें जो सही लग रहा है, जैसे भारतेंदु सही लग रहा है तो उस पर टिक कर दीजिए, द्विवेदी युग सही लग रहा है उस पर टिक कर दीजिए, तीस जो भी सही लग रहा है आपको उसको टिक करना है। नेक्स्ट है आपको चिंतामणि किस विधा की रचना है? निबंध है, कविता है, नाटक है, कहानी है, जो है आप वो टिक करेंगे। नेक्स्ट है आपको गवन किसकी रचना है? गवन किसकी रचना है, इसमें से आपको ये बताना है, मुंशी प्रेमचंद्र की है या जयशंकर प्रसाद की है या निराला की या हरकृष्ण प्रेमी की है, जिसकी भी है उस पर आप टिक करेंगे। ऐसे आप क्वेश्चन नंबर फोर में नीड़ का निर्माण फिर ये भी बताएँगे, फिर प्रिय प्रवास किसी की रचना है। तो ये सारा क्या है, देखिए ये आपको मातीराम की के ये जैसे आपकी जो बुक होगी ना, बुक से पहले जो हिंदी लिटरेचर का इतिहास देते हैं उसे आप पढ़ कर के जाएँगे तो आपका ईजिली हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको अलंकार के बारे में यहाँ पे अलंकार दिया गया है, आप अलंकार को देखेंगे और अलंकार करेंगे, ठीक है। इसमें पूछा जा रहा है कि इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है। मनोनील मणि यानी जानो मानो कहीं पर भी आता है तो वहाँ पे उत्प्रेक्षा अलंकार होता है, ठीक है। रौला छंद में कितने चरण होते हैं? अब छंद में आपको चरण है, दोहा में जैसे चार होते हैं, ठीक है, रोला में कितने होते हैं और ध्रुपद में, इन सब में पूछा जाता है। तो इसमें तीन है, चार हैं, दो हैं, पाँच हैं, ये बताना। आकर्षण शब्द किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है आकर्षण में? आ का किया गया है या अक का किया गया है, जो भी किया गया आप बताएँगे। प्रत्यय कितने भेद होते हैं, प्रत्यय के कितने भेद होते हैं, पाँच, दो, तीन जो है वो आप बताएँगे। पीताम्बर में कौन सा समास है? तो आपको देखिए क्या क्या पढ़ना होगा। आपको एक तो हिंदी का साहित्य पढ़ना होगा, दूसरा आपको अलंकार समझने होंगे, तीसरे आपको समास जानने होंगे और आपको प्रत्यय उपसर्ग के बारे में पता होना चाहिए, छंद, दोहा का भी अर्थ पता, एंड छंद और वचन विभक्ति के भी बारे में पता होना चाहिए, पुरुष के बारे में। तो ये ट्वेंटी क्वेश्चन जो है, यानी आपको ग्रामर भी, हिंदी ग्रामर में भी थोड़ा नॉलेज होना चाहिए, पता होना चाहिए और सारी चीज़ें। अगर देखो आप लोग ऐसा चाहते हैं कि इस पे भी वीडियो बनाए जाएँ तो प्लीज़ जितना ज़्यादा आप लोग इसको शेयर करेंगे, लाइक करेंगे तो मैं इंस्पिरेशन हो जाऊँगी और मैं आप लोगों के लिए इसके भी वीडियोस बना दूँगी, ठीक है। आपको यूपी बोर्ड का जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग स्टडी करवा देंगे, ठीक है, हिंदी में, इंग्लिश में, अदर्स मतलब सब्जेक्ट में। फिर है निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए, ठीक है। अगला हम जो वीडियो लेके आएँगे उसमें हम इसका सोल्यूशन भी बताएँगे। यहाँ पर हम सिर्फ आपको मॉडल पेपर समझा रहे हैं। तो देखिए, निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर ये आपका जो है खंड बा है, इसमें आपको क्या करना है, लिखना होगा। तो यहाँ पर एक गद्यांश दिया है, इसके तीन आपको उत्तर देने हैं। तो पहला इसमें उत्तर क्या, उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। इसका संदर्भ लिखना है। संदर्भ, प्रसंग और व्याख्या, तीन चीज़ें होती हैं। संदर्भ में क्या लिखना होता है, संदर्भ में ये लिखना होता है कि ये किस लेखक का है और किस चैप्टर से है पाठ हमारा, उसके बारे में हमें बताना होता है। जैसे मान लीजिए इसमें जैसे है, यह कोई बात नहीं कि एक स्वभाव और रुचि के लोगों में ही मित्रता हो सकती है। समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं, जो हम में नहीं है। हम चाहते हैं कि ऐसा मित्र मिले जिसमें वे गुण हों। चिंताशील मनुष्य प्रफुल्लित चित्त का साथ ढूंढता है। निर्बल बलि का धीर उत्साही का उच्च आकांक्षा वाला चंद्रगुप्त युक्त और उपाय के लिए चाणक्य का मुंह ताकता था। तो इसका मतलब हुआ कि मित्रता का होगा, है ना, और किसका है ये आपको देखना होगा। श्याम सुंदर दास का है या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी का है या फिर जयशंकर प्रसाद का है, जिसका भी है। तो आपको क्या लिखना होगा, प्रस्तुत पंक्ति या प्रस्तुत प्रयुक्त गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक गद्य खंड से लिए गया है, जिसके लेखक अमुक, जिसके लेखक ये हैं और पाठ का नाम उनके द्वारा रचित पाठ से अवतरित है, है ना, और उसमें आप बताएंगे। फिर गद्यांश के रेखांकित अंश, अंश की व्याख्या कीजिए। अब जैसे यह कोई बात नहीं है कि एक स्वभाव और रुचि के लोगों में ही मित्रता, मतलब इसमें लेखक क्या कहना चाह रहा है कि ऐसा नहीं है कि एक ही सेम क्वालिटी के लोग ही मित्र बन सकते हैं, मित्र कोई भी बन सकता है। जैसे अमीर गरीब हो सकता है और आप शाहूकार हैं, अगला चोर भी हो सकता है मित्र आपका, है ना। मतलब मित्र जब बनता है तो हम उसका बैकग्राउंड या उसका ऑक्यूपेशन या इस तरीके से देख करके चीज़ें नहीं उसमें हम मेज़र करते हैं। हम मित्रता कब कर, मित्रता हम हमारी हो जाती है, उसकी कोई एक ऐसी क्वालिटी होती है जो मुझे अट्रैक्ट करती है और हम दोनों मित्र बन जाते हैं। तो मित्रता में कुछ भी स्टेटस को देखना या इस तरीके से नहीं होता, मित्रता कहीं भी किसी से कैसे भी हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट इसमें क्या है, लेखक के अनुसार समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर क्यों आकर्षित होते हैं, तो इसका आपको आंसर लिखना है। देखिए आपको बताया गया ना सेकंड पार्ट में ज़्यादा टाइम दिया जाएगा। फिर है दूसरा, अगर आप उसे नहीं पता है तो आप सेकंड वाले को कर सकते हैं। सेम प्रोसेस रहेगा, पहले आप संदर्भ लिखेंगे, फिर आप गद्यांश का भाव बताएंगे, फिर उसके बाद में आपको जो क्वेश्चन दिया उसका आंसर देंगे। नेक्स्ट आपको क्या करना है, दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। अब आपको यहाँ पे पहले देखिए गद्य था, अब आपका काव्य है। तो काव्य में आपको क्या करना है कि आपको ये बताना है कि ये जो पद्यांश है यानी पद्य है वो हमारे किस चैप्टर से लिया गया है, इसके राइटर कौन है और ये इस ये किसमें के कहाँ से लिया गया, तो ये बताएंगे आप। दूसरा आपको ये बताना है कि इसका जो अंडरलाइन लाइन है उसको आपको अर्थ बताना है, मतलब बहिरे सुने गूंग पुनि बोले रंक चले सिर छत्र धराए, तो ये आपको बताना है। फिर है उपयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है। अब इसमें आपको अलंकार अगर आप जानते होंगे तो आप इजीली कर देंगे। नेक्स्ट है अगर आपको वो नहीं आता तो आप दूसरा वाला करेंगे, ठीक। तो इसमें भी सेम कंडीशन है। फिर है दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करें। आपको संदर्भ भी लिखना है और हिंदी में <clears throat> इसका अनुवाद बताना है। संदर्भ मतलब ये किस चैप्टर से है, अगर इसका राइटर है तो राइटर नेम लिखेंगे और ये किस पुस्तक में है। अगर नहीं है तो आपको सिर्फ इसका चैप्टर नेम और पुस्तक का नाम बताना है, ठीक है। दूसरी बात क्या है कि इसका आपको अर्थ लिखना है इसमें हिंदी में। फिर है दिए गए संस्कृत पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करें। इसमें भी आपको सेम करना है। आपका जैसे जो दोहा दिया गया है ना, ये आपको बताना है ये सुभाषितान का है या किस चीज़ का है या फिर गीता के उपदेशों में से है, तो आपको वो लिखना है और साथ में पुस्तक का नाम बताना है। दूसरी बात, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर, अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, ये जो खंड काव्य होता है वो डिस्ट्रिक्ट वाइज डिवाइड है यूपी में, ठीक। मतलब जैसे दस ज़िले में मान लीजिए मुक्तिदूत है, दस ज़िले में ज्योति जवाहर है, दस ज़िले में मेवाड़ मुकुट है, दस ज़िले में इस तरीके से है। तो आपको ये ध्यान देना, आपकी जो बुक होगी जिसमें ये खंड काव्य होगा उसके ऊपर एक छोटा सा बॉक्स होता है, उसमें डिस्ट्रिक्ट का नेम लिखा होता है कि ये किस किस डिस्ट्रिक्ट में आएगा। तो आप अपने डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग ही इसे पढ़ेंगे। मान लीजिए मुक्तिदूत है, मुक्तिदूत का एरिया जैसे मान लेते हैं हरदोई है, सीतापुर है, बरेली सीतापुर है, शाहजहाँपुर है या लखीमपुर है, इस तरीके से मान लीजिए इन डिस्ट्रिक्ट्स में मुक्तिदूत का चल रहा है, औरैया है, फैज़ाबाद है, इन सब में तो हम सिर्फ मुक्तिदूत ही पढ़ेंगे। आप उस बॉक्स में ऊपर जो लिखा हुआ ना, तो उसमें आप देख लीजिएगा एक बार, जो है जिस डिस्ट्रिक्ट का उसे ही पढ़ना है, क्योंकि आप किस डिस्ट्रिक्ट में एग्ज़ाम देने वाले ये भी ध्यान रखना है। मान लेते हैं आप हरदोई के रहने वाले हैं, आपको देना है औरैया में, तो आप ये ध्यान रखिए कि औरैया में क्या है, उसको आप पढ़ेंगे, हरदोई का नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। जिस डिस्ट्रिक्ट में आपको एग्ज़ाम देना है, जिस ज़िले में आपको एग्ज़ाम देने जाना है, उस ज़िले का ही आप सिर्फ खंड का पढ़ेंगे। अब आप लोग ये देख लीजिएगा, ऊपर एक बॉक्स बना होता है, उसमें लिखा होता है, देन नहीं तो फिर मैं आपको करवा दूंगी। अगला क्या है, अब देखिए नीचे दिए गए दिए गए लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। इसमें आपको जीवन परिचय, जीवन परिचय में क्या लिखना पड़ता है, उनका जन्म स्थान, उनके माता पिता, उनकी शिक्षा, उनका उनकी मृत्यु कब हुई, उनकी क्या क्या रचनाएं थीं, उनकी शैली कैसी थी, शॉर्टकट में आप लिख सकते हैं। फिर है आपको कवियों में से किसी एक का, ऊपर देखिए लेखक थे, नीचे कवि थे, यानी तुलसीदास हैं, सुमित्रानंदन पंत हैं, सूरदास हैं, ऊपर राजेंद्र प्रसाद हैं, जयशंकर प्रसाद हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। ऐसे ही आपको एग्जाम में तीन मिलेंगे। नेक्स्ट है कि कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना, मतलब आपको वो श्लोक लिखना जो आपकी किताब का है, आपको याद नहीं है, ठीक है, सॉरी जो पेपर में आया है वो नहीं लिखना, जो आपको याद है वो लिखना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि संस्कृत दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में दीजिए, मतलब इसमें से कोई दो का आपको आंसर देना है। निम्नलिखित में से किसी एक प्रश्न पर निबंध लिखिए। अब आपको निबंध लिखना है, पर्यावरण संरक्षण के उपाय या आतंकवाद कारण एवं निवारण पे, या जनसंख्या लाभ हानि, या नारी सशक्तिकरण पे। तो आपको इस तरीके से ये करना है। देन आपका पेपर खत्म है, ठीक है। तो आपका लास्ट में पर्यावरण, जैसे पर्यावरण संरक्षण के उपाय, तो आप सबसे पहले बताएंगे पर्यावरण संरक्षण में इसमें क्या है, पांच छह हेडिंग पड़ती है, प्रस्तावना बताएंगे, ठीक है। फिर पर्यावरण हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, पर्यावरण का संरक्षण हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, और प्रस्तावना में आप बताएंगे पर्यावरण क्या है और उसको हमें संरक्षित क्यों कर, मतलब संरक्षण कैसे, संरक्षण करने के लिए क्यों बोला जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट में आप बताएंगे पर्यावरण संरक्षण हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, या पर्यावरण की, पर्यावरण का हमारे जीवन में क्या महत्व है, ठीक है। देन आप बताएंगे कि संरक्षण क्यों ज़रूरी है, संरक्षण करने के लाभ बताएंगे, ठीक है। और उसके बाद आप उसका उपसंहार बताएंगे, यानी उसका कंक्लूजन बताएंगे, या फिर आतंकवाद कारण एवं निवारण, आतंकवाद के, आतंकवाद क्या है ये समझाना है, फिर उसके क्या कारण हैं, आतंकवाद से होने वाली हानियाँ क्या क्या हैं और उसके निवारण क्या क्या हो सकते हैं, जैसे स्किल को डेवलपमेंट करवा सकते हैं, है ना। और जैसे जो बच्चे छोटे छोटे बच्चे हैं, अक्सर आपने देखा होगा गांव में जिनको पढ़ाई की बजाय उन्हें काम करवाया जाता है, तो उनसे उनको हटा करके पढ़ाई की तरफ आप मोड़ सकते हैं। तो इस तरीके से आप बता सकते हैं। ये अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं इसका वीडियो बनाऊं तो आप लोग प्लीज़ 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 लाइक ज़रूर करिएगा। जितना ज़्यादा लाइक करेंगे, शेयर करेंगे तो मुझे लगेगा कि हाँ बच्चों को नीड है, मैं आप लोगों को बना के दूँगी। तो ये मेरा था हिंदी का मॉडल पेपर जो हमने आपको आज समझाया।
अगर आपको इसका फुल सॉल्यूशन चाहिए तो फुल सॉल्यूशन भी हम बहुत जल्द लेकर के आ रहे हैं। तो नेक्स्ट वीडियोज़ में जल्द ही मिलते हैं। Thank you.